जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। अवध विश्वविद्यालय b.Ed फर्स्ट ईयर, हाँ जी, b.Ed फर्स्ट ईयर के बच्चों से उम्मीद मैं करता हूँ कि आप सबने पढ़ाई शुरू कर दी होगी, आप सबने अपना पढ़ाई स्टार्ट कर दिया होगा। अगर हाँ तो बहुत अच्छा, अगर नहीं तो इस वीडियो में मैं आपसे रिक्वेस्ट करने आया हूँ कि प्लीज़ अब आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है, हमने बहुत इंजॉय कर लिया अपने डेली लाइफ में, अब आइए थोड़ा सा अपनी पढ़ाई के लिए सीरियस हो जाते हैं। इस वीडियो में मैं आपकी को थोड़ी सी हेल्प करूँगा, मदद करूँगा कि आप अपनी पढ़ाई कैसे स्टार्ट करें, कैसे शुरू करें। तो इस वीडियो में मैं एक यूनिट एक्सप्लेन करने वाला हूँ, आपका सिलेबस एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, उस यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, सिलेबस क्या है, प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं, उन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। कौन से सब्जेक्ट्स? अवध विश्वविद्यालय b.Ed first year second paper जो कि सबके लिए कॉमन है, psychology of learning and development, अधिगम एवं विकास का मनोविज्ञान। तो अधिगम एवं विकास का मनोविज्ञान जो कि b.Ed फर्स्ट ईयर का सेकेंड पेपर है, कॉमन सबके लिए, उसके फर्स्ट यूनिट के देखते हैं कि पहले यूनिट में पढ़ना क्या है आपको। तो पहले यूनिट की जो सिलेबस कॉपी है यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट से, वो मैं आपके साथ स्क्रीन पे शेयर कर रहा हूँ। तो ये आपका है पूरा सिलेबस आपके यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया गया। इसमें पहला पॉइंट देखिए, पहला पॉइंट क्या है दोस्तों, पहला पॉइंट क्या है, psychology of growth and development, वृद्धि और विकास का मनोविज्ञान। मतलब ये यूनिट का नाम है। आपको इसके अंदर क्या पढ़ना है, सबसे पहली चीज पढ़नी है meaning and method of educational psychology, शैक्षिक तकनीकी की अर्थ और इसके तरीके। इसका क्या मतलब हुआ, इसमें आपको पढ़ना है कि शैक्षिक सॉरी शैक्षिक साइकोलॉजी मतलब एजुकेशनल साइकोलॉजी, शैक्षिक मनोविज्ञान, शिक्षा के क्षेत्र में जो मनोविज्ञान का इस्तेमाल करते हैं उसका अर्थ क्या होता है, उसके मेथड क्या होते हैं, तरीका क्या होता है, इन सारी चीज़ों को पढ़ना है। सेकेंड पॉइंट है आपका importance of heredity and environment in child development. बहुत ही आसान, देखिए मैं साइकोलॉजी का जो सिलेबस है ना वो बहुत ही मज़ेदार इंटरेस्टेड सब्जेक्ट है। जब आप इसको पढ़ेंगे और समझेंगे ना तो आपको लगेगा कि हाँ ये मतलब लाइफ से रिलेटेड मैं कोई चीज़ें पढ़ रहा हूँ, साइकोलॉजी पढ़ रहा हूँ। इसी से रिलेटेड जो सेकंड पॉइंट है importance of heredity and environment in child development, इसका क्या मतलब हुआ, वंशानुक्रम और वातावरण का एक बच्चे के वृद्धि और विकास पे कितना प्रभाव डालता है और एक बच्चे के विकास के लिए उसका वंशानुक्रम और सम वातावरण कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, इसके बारे में आपको पढ़ना है। इसके बारे में आप आएंगे ना तो अनेक मनोवैज्ञानिकों ने अपने कथन दिए हैं कि किस प्रकार से वातावरण प्रभावित करता है किसी बच्चे के विकास के लिए, तो आपको ये पॉइंट पढ़ना है। तीसरा है दोस्तों development stage wise characteristics of a learner, जो भी विद्यार्थी हैं, लर्नर है, अधिगम करता है, उनकी विकासात्मक अवस्थाएं। मतलब क्या हुआ, देखिए विकास की चार अवस्थाएं जो बताई गई हैं, कहीं कहीं तीन भी बताई गई हैं, जैसे कि शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था, वृद्धावस्था। मतलब जो एक बालक की जो अवस्थाएं होती है ना, टीन एजर, इन्फेंसी, चाइल्डहुड, इसमें उनकी क्या-क्या विशेषताएं होती है, वो कैसे रिएक्ट करते हैं, उन्हें कैसे पढ़ाना है, तो इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ना है। और लास्ट में most important emotional and cognitive development, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ भावात्मक और संज्ञानात्मक विकास। अब देखिए साइकोलॉजी कैसे आपका फीलिंग्स, इमोशनल्स डेवलपमेंट करती है, मतलब आपके भाव से, आपकी बातों से, आपका इंटरनली कैसे इमोशनल डेवलपमेंट करता है, इसके बारे में पढ़ना है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। जैसे कि हम बच्चों को जब हम पढ़ाते हैं तो कभी-कभी हम उन्हें रिवॉर्ड देते हैं, अवार्ड देते हैं, जैसे कुछ प्राइज रखते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे सबसे बेसिक और सबसे मजे का एग्जाम्पल जो हर एक बच्चे ने रिलेट किया है वो होगा कि जब हम क्लासरूम्स में, छोटे क्लास में हम जब हैंडराइटिंग की होमवर्क करके आते थे तो जब अच्छा लिखते थे ना तो सर गुड देते थे। ये गुड देना क्या है? ये गुड देना आपको इमोशनली स्ट्रांग बनाता है, इमोशनली आपको मोटिवेट करता है ताकि आप अगले दिन और अच्छे से लिख पाए। तो ये पार्ट हो गया इमोशनल्स का। कॉग्निटिव का मतलब जैसे मैथ्स के प्रॉब्लम हो गए, आप उस पर और रिपीट करें, अपना दिमाग लगाएं, नए नए क्वेश्चन सॉल्व करें, आपके मस्तिष्क से जुड़े हुए। तो इन चीज़ों को पढ़ना है कि साइकोलॉजी के माध्यम से कैसे किसी बच्चे का इमोशनल और कॉग्निटिव, भावात्मक और संज्ञानात्मक दोनों हम विकास करते हैं। बड़ा मज़ा आने वाला है साइकोलॉजी पढ़ेंगे तो, और बहुत ही मज़ेदार ये पूरा यूनिट है, पूरा सब्जेक्ट है, आप ज़रूर इसको पढ़िएगा। इस यूनिट में और देख लेते हैं कि हमें क्या पढ़ना है। Theory of cognitive development Jean पियाजे। तो जीन पियाजे जो मनोविज्ञान थे, उन्होंने संज्ञानात्मक विकास के लिए एक थ्योरी दिया था, एक सिद्धांत दिया था, उसके बारे में पढ़ना है। एक बार मैं फिर से पॉइंट्स को रिपीट कर दूं, उसके बाद वीडियो को उसके बाद बताऊंगा कि प्रश्न कैसे पूछे गए हैं पिछले पांच सालों में इस यूनिट से। तो देखिए सबसे पहले आपको इसका नाम तो है वृद्धि और विकास का मनोविज्ञान, the psychology of growth and development, ये इसका नाम हो गया। इसके अंदर पहली चीज आपको एजुकेशनल साइकोलॉजी, शैक्षिक मनोविज्ञान के बारे में पढ़ना है, इसकी अर्थ क्या होती है, इसकी परिभाषा, इसकी विशेषताएं, इसका महत्व, इसका उद्देश्य, ये सारी चीजें पढ़नी है। और दूसरा पॉइंट है आपका importance of heredity and environment, वंशानुक्रम और वातावरण का महत्व देखना है। तीसरा, हर एक वर्ग में जो बच्चों का स्टेज होता है, जैसे चाइल्डहुड हो गया, इन्फेंसी हो गया, टीनेज हो गया, तो इसमें बच्चे कैसे रिएक्ट करते हैं, इनकी विशेषताएं क्या होती हैं, बाल्यावस्था, शैशवावस्था और किशोरावस्था में बच्चे कैसे रिएक्ट करते हैं, इनकी विशेषताएं क्या होती है, ये पढ़ना है आपको। और इमोशनल्स, भावात्मक और कॉग्निटिव मतलब संज्ञानात्मक, इमोशनल एंड कॉग्निटिव, भावात्मक और संज्ञानात्मक विकास के बारे में पढ़ना है। And last but not the least, theory of cognitive, संज्ञानात्मक विकास का जीन पियाजे का सिद्धांत पढ़ना है। तो ये हो गए वो पॉइंट्स जो आपको पढ़ना है, बड़े मजे की चीजें हैं। हर एक पॉइंट को मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा, not only for the exam points of view, for your knowledge and for the enjoyment, you must study it. आप जरूर इसे पढ़िएगा, किसी भी यूट्यूब से देख के आप इसको समझिएगा, बड़े मजे की चीजें हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, एक पॉइंट्स को यहाँ पे डिस्कस करूंगा, नहीं मैं क्वेश्चंस बताऊंगा कि पिछले पांच सालों में क्वेश्चन कैसे पूछे गए।
ये देखिए, मैं बात कर रहा हूँ कि शैक्षिक मनोविज्ञान, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी, यह कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस पे कैसे प्रश्न पूछे गए हैं पिछले पाँच सालों में। तो आइए इन प्रश्नों को देखें। तो शुरू करते हैं 2018 के क्वेश्चन पेपर से, जो कि अवध विश्वविद्यालय के 2018 में पूछा गया था। इसमें आप देखेंगे सेक्शन ए में आपसे एक प्रश्न पूछा गया था कि शैक्षिक मनोविज्ञान की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। What is the concept of educational psychology, इसको आपको एक्सप्लेन करना था। ये पार्ट ए में पूछा गया था। और नीचे पूछा गया था कि शिक्षा मनोविज्ञान के निरीक्षण विधि की आवश्यकता तथा महत्व का उल्लेख करिए। मतलब जो शिक्षण मनोविज्ञान है, इसकी निरीक्षण विधि जो होती है उसका क्या इंपॉर्टेंस है और उसका क्या पर्पज है, क्या ऑब्जेक्टिव्स है, उद्देश्य है। तो शिक्षा मनोविज्ञान से ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 2018 में। करते हैं 2019 के प्रश्न पत्र की। 2019 के प्रश्न पत्र में सेम क्वेश्चन पूछा गया था कि शैक्षिक मनोविज्ञान की अवधारणा को स्पष्ट करिए पार्ट ए में, और सेक्शन बी में आपसे पूछा गया था कि शिक्षा मनोविज्ञान में प्रयोगात्मक विधि की आवश्यकता तथा महत्व का उल्लेख कीजिए। 2018 में आपसे निरीक्षण विधि पूछा गया था और यहाँ पे प्रयोगात्मक, यहाँ पे प्रैक्टिकल मेथड यहाँ पे पूछा गया है, जबकि यहाँ पे निरीक्षण विधि यहाँ से आपसे पूछा गया है 2019 में। 2020 की बात करते हैं तो सेम वही पार्ट ए में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि शैक्षिक मनोविज्ञान का प्रत्यय क्या है, मतलब वही बात हो कि आप इससे क्या समझते हैं। और सेक्शन बी में आपसे पूछा गया था कि शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा और मनोविज्ञान दोनों एक दूसरे के पहलू हैं, इसको स्पष्ट कीजिए। अक्सर सवाल पूछा जाता है कि आप एक्सप्लेन करिए कि शिक्षा और मनोविज्ञान the both are the sides of one coin, ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, आप इस पर एक्सप्लेन करना था। ये प्रश्न आपसे पूछा गया था सेक्शन बी में। और जो सेक्शन बी में वो आठ नंबर में सवाल पूछा जाता है, तो आप समझ सकते हैं कि कितना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Next come to the last year question paper 2021 में आपसे पूछा गया था कि शिक्षा मनोविज्ञान को परिभाषित करिए, और सेक्शन बी में पूछा गया था कि शिक्षा शैक्षिक मनोविज्ञान के व्यवहार के अध्ययन के विभिन्न विधियों का वर्णन करिए। तो let me finish this video with this remark कि आप देख सकते हैं कि शैक्षिक मनोविज्ञान कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक परिभाषा, इसका अवधारणा पूछा जाता है, और एक जो शैक्षिक मनोविज्ञान की विधि है उसके बारे में आपसे पूछा जाता है सेक्शन बी में। तो हर साल पिछले चार सालों में देखेंगे तो अब रिपीटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं। उम्मीद है कि इस बार भी क्वेश्चन पूछे जाएं। और question exam point of view से नहीं, अपने नॉलेज और अपने इंटरेस्ट के लिए जरूर पढ़िएगा। ये इस थंबनेल के साथ मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया है शिक्षा मनोविज्ञान क्या होता है, इसकी अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं और इसके उद्देश्य और महत्व को आप किसी भी यूट्यूबर से आप देख सकते हैं। अगर इसको देखेंगे तो मुझे खुशी होगी। इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देखिएगा। मेरे अलावा भी अगर आपको कोई शिक्षक जिनकी शिक्षण मेथड आपको, जिनकी पढ़ाने की शैली, वे ऑफ टीचिंग आपको अच्छी लगती हो, तो आप प्लीज़ उससे ज़रूर पढ़िएगा। लेकिन हाँ, इन सारे पॉइंट्स को आप जरूर पढ़िएगा। तो इस वीडियो को मैं ख़त्म करूंगा। मेरी कोशिश थी कि मैं आपको फर्स्ट यूनिट एक्सप्लेन कर दूं और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बताऊं कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
अब आप एक काम करिए, डिस्क्रिप्शन में दो लिंक हैं, एक इस वीडियो का उसको देख के समझ जाइए और दूसरा मेरे टेलीग्राम चैनल का, वहाँ से जुड़ जाइए, ताकि जो भी नोट्स होंगे, जो भी सिलेबस होंगे, जो भी प्रीवियस के क्वेश्चंस होंगे, अनसॉल्व पेपर होंगे, मैं वहाँ पे शेयर करूँगा, आपको हेल्प मिलेगी उससे अपनी पढ़ाई करने में। तो दोस्तों अब देरी नहीं करना है, हमें मिलके सीरियसली पढ़ाई करना है। बाकी एक लास्ट रिक्वेस्ट, आपको ये वीडियो कैसे लगे आप कमेंट में बताइए, मुझे भी मोटिवेट करिए ताकि मैं ऐसे ही आपके लिए और सारे वीडियोस बनाता रहूँ। मुझे बहुत खुशी हुई ये वीडियो आपके साथ शेयर करके, उम्मीद है आपको भी खुशी होगी। आप प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर अभी तक चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ रेड सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल से जुड़ जाइए। बहुत बहुत शुक्रिया, मिलेंगे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप खूब पढ़िए और हाँ, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर अच्छा लगा हो तो। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।